प्रेंचाइजी में बड़ा विवाद सामने आया है और टीम की सव माली के और बॉलिवूट एक्टरस प्रेंचाइजी के सबसे बड़े शेयर दारक मोहित बर्मन के खिलाप कोट में याची का दायार की है प्रेंचाइजी में अपनी ग्यारा प्रेंचाइजी में अपनी 11.5 प्रतिसत हिश्यदारी पंजाब किंग्स के मूल कंपनी KPS ड्रिम क्रिकेट प्राइवेट लिमिटेड में मोहित बर्मन की अर्थाली प्रसत की बड़ी हिश्यदारी है हाल ही में आई खबरों के अनुसार बर्मन अपनी कंपनी के 11.5 प्रतिसत हिश्यदारी के तिसरी पार्टी को बेशने की योजना बना रहे हाला कि शेयर बेशना एक आम व्यावसाइक प्रक्रिया है लेकिन फ्रेंचाजी बागीदारों के बीच एक आंत्रिक समझोत है कि इस्षयदारी से पहले मौजुदा बागीदारों के दी जानी चाहिए और क्रिक बच की रिपोर्ट के मुताबिक मोहित बर्मन ने अपनी इस्षयदारी बेशने का पहसला किया है और उन्होंने कहा है कि मेरे हिश्यदारी बेचने की कोई योजना नहीं है और इसी मामले में प्रिती जिन्टा ने उठा है कानोनी कदम हाला कि प्रिती जिन्टा ने इस मामले में कानोनी कारवाई की है और इस मामले की सुनवाई 20 अगस्तों कोट में होगी फिलहाल इस विव कि टीम के 11.5% हिश्यदारी का वेल्यू कितना होता है ये भी जान लेते तो चलिए जानते है ये भी कितना वेल्यू है 11.5 हिश्यदारी का पंजाब किंग्स की 11.5 की फिसद हिश्यदारी कीमत 540-600 करोड रूपय के बीच आंकी जा रही है आईपियल में हर टीम की कीमत काफी ज्यादा है और दोस्तो आपको पता ही होगा कि पंजाब किंग्स की टीम ने आईपियल का खिताब अभी तक नहीं जीता है कि पिछले एक दसक से प्ले आफ में भी नई पहुचिब आई है तो दोस्तो ये ती आज की नई खबर तो कैसी लगी कॉमेंट जरू करना और ऐसे दिए गए बैल आइकन को भी प्रेश कर लेना और जाली मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में